नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWsbharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। वक्त हो चुका है आज की मॉर्निंग news का, जिसमें हम जानेंगे आज की बड़ी और ताजा खबरों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरों का सिलसिला। भारतीय राष्ट्रीय congress के नेता और लोकसभा में नेता विपक्ष राहुल गांधी आज यानी 5 नवंबर को उत्तर प्रदेश स्थित रायबरेली आएंगे। बता दें कि यहां वह जिला समन्वय की बैठक में हिस्सा लेंगे और फिर दिशा की बैठक में भी शामिल होंगे। इसके अलावा राहुल गांधी उद्घाटन और शिलान्यास संबंधी कार्यक्रमों में भी हिस्सा लेंगे। छत्तीसगढ़ राज्य स्थापना दिवस के उपलक्ष्य पर जिला मुख्यालय में आयोजित राज्योत्सव कार्यक्रम में सारंगढ़ बिलाईगढ़ जिले के प्रभारी मंत्री टंकराम वर्मा मुख्य अतिथि होंगे। बता दें कि ये कार्यक्रम जिला मुख्यालय सारंगढ़ के खेल भांडा मैदान में आज यानी 5 नवंबर को होगा। धान और डीएपी की समस्याओं को लेकर अकाली जत्था लुधियाना शहर ने आज यानी 5 नवंबर को सुबह 10:30 बजे शिरोमणि अकाली दल के मुख्यालय के पास एक बड़ा विरोध प्रदर्शन करने की घोषणा की है। बता दें कि इस बात की जानकारी अकाली जत्था शहर के अध्यक्ष भूपिंदर सिंह ने दी है। दतिया में मध्य प्रदेश का स्थापना दिवस आज यानी 5 नवंबर को सिविल लाइन हाई स्कूल प्रांगण में मनाया जाएगा। बता दें कि कार्यक्रम दोपहर 2:30 बजे से प्रारंभ होगा। इस दौरान ध्वजारोहण होगा और फिर मध्य प्रदेश का गान होगा। बस्तर में खेल प्रतिभाओं को मंच देने के उद्देश्य से आज यानी 5 नवंबर से 10 दिसंबर तक बस्तर ओलंपिक 2024 का आयोजन किया जा रहा है। बता दें कि सीएम विष्णुदेव साय ने बीते शनिवार को बस्तर ओलंपिक 2024 के लोगो और मस्कट का अनावरण किया। इस मौके पर उन्होंने बस्तर ओलंपिक के 2 प्रचार वाहनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना भी किया था। हेल्थ केयर फोकस्ड सॉल्यूशंस और सर्विसेज मुहैया कराने वाली सेजिलिटी इंडिया का 2106.60 करोड़ रुपए का IPO आज यानी 5 नवंबर को खुलने वाला है। बता दें कि इसमें 7 नवंबर तक पैसे लगाए जा सकेंगे। कोटा जिला स्तरीय वुशु सब जूनियर टीम की ट्रायल आज यानी 5 नवंबर को सुबह 8 बजे Mahabali sports academy Umed Singh stadium Nayapura पर होगी। बता दें कि इच्छुक खिलाड़ी दस्तावेज में जन्म प्रमाण पत्र, मूल निवासी आधार कार्ड, 3 पासपोर्ट साइज फोटो साथ लेकर आए, अन्यथा ट्रायल नहीं होगा। खंडवा में पेंशनर समस्या निराकरण एसोसिएशन मध्य प्रदेश द्वारा आज यानी 5 नवंबर को निःशुल्क शिविर लगाया जाएगा। बता दें कि इसमें पेंशनर्स लॉयंस क्लब में पेंशनर्स एवं परिवार पेंशनर्स द्वारा अपना जीवन प्रमाण पत्र ऑनलाइन जमा करवा सकते हैं। चौपड़ा स्थानीय गांव के खेल मैदान में Jat premier league season 4 cricket प्रतियोगिता का आयोजन आज यानी 5 नवंबर से शुरू होगा। बता दें कि आयोजक अशोक ठिंगला ने बताया कि 5 दिवसीय क्रिकेट प्रतियोगिता में जाट समाज की 24 टीमें भाग लेंगी।
IMD के अनुसार आज यानी 5 नवंबर को आसमान साफ रहेगा। सुबह के समय हवा की गति 8 किलोमीटर प्रति घंटे से कम रहने की संभावना है। सुबह के समय धुंध रहेगी। दोपहर के समय हवा की गति धीरे धीरे बढ़कर 6 से 12 किलोमीटर प्रति घंटे हो जाएगी। इसके बाद शाम और रात के समय हवा की गति 5 किलोमीटर प्रति घंटे से कम हो जाएगी। रात में धुंध रहने की संभावना है। वक्त हो चला है आज के इतिहास का, तो आइए जानते हैं आज का दिन क्यों है कुछ खास। आज ही के दिन सन 1630 में स्पेन और इंग्लैंड के बीच शांति समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे। आज ही के दिन सन 1639 में मैसाचुसेट्स में पहले डाकघर की स्थापना हुई थी। आज ही के दिन 1920 में इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना हुई थी। आज ही के दिन 1870 में महान स्वतंत्रता सेनानी चितरंजन दास का जन्म हुआ था। आज ही के दिन सन 2008 में हिंदी फिल्म निर्माता निर्देशक BR Chopra का निधन हुआ था।
फिलहाल के लिए मॉर्निंग news में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWSBHARAT.